नमस्कार, मैं तरुना चौधरी सेंट जोसफ एकेडमी मरियन नगर गाजियाबाद की हिंदी की अध्यापी का हूँ आशा है सभी स्वस्तेवं सुरक्षित होंगे आज में आपको चलना हमारा काम है शिव मंगल सिंग सुमन द्वारा रचित कवीता पढ़ाने जा रही हूँ यह कवीता आशावादी कवीता है इसमें निरंतर पर्यास करते हुए आगे बढ़ने की प्रेड़ना दी गई है कवी कहता है कि जब तक हमें हमारा लक्षे ना मिल जाए तब तक हमें रुखना नहीं चाहिए जीवन में सुक दुख सफलता असफलता आशा निराशा के चन तो आते जाते रहते हैं उनसे हमें घबराना नहीं चाहिए तो आईए कवीता पढ़ते हैं गती प्रबल पैरों में भरी, फिर क्यों रहूं दरदर खड़ा, जब आज मेरे सामने है रास्ता इतना पड़ा, जब तक न मंजिल पा सकूं, तब तक मुझे न विराम है, चलना हमारा काम है। तो कवी कहता है कि गती, गती यानि की रफ्तार, हमारे पैरों में, पैरों मतलब पाउं में, प्रबल, प्रबल का अर्थ है शक्ति शाली, हमारे पैर, पाउं प्रबल हैं, उनमें चलने की शक्ति है, उनमें रफ्तार है, फिर क्यों रहूं दरदर खड़ा, दरदर खड़ा का अर्थ है दर्वाजे दर्वाजे दूसरों के दर्वाजे पर नहीं खड़े रहना। दूसरों के से आश्रे मांगने के लिए नहीं जाना। हमें आत्म निर्भर बनना है, हमें निरंतर आगे बढ़ना है, क्योंकि हम शक्ति शाली है, प्रबल शक्ति हमारे पैरों में भरी है, तो हमें आगे बढ़ते रहना है, जब आज मेरे सामने है रास्ता इतना पड़ा, तो जब मेरे सामने इतना बड़ा रास्ता है, मंजिल तक पहुँचने के लिए हमें क्या करना है, निरंतर चलते रहना है, मुझे रुक कर किसी से सहारा नहीं लेना, और अपनी मंजिल तक पहुँचना ही है, चाहे कितना भी लंबा रास्ता हो, मुझे निरंतर आगे बढ़ना है, मंजिल का मतलब है यहाँ पर लक्षय, उदेशय, गंतवय, जब तक मैं अपने उदेशय को ना पालू, जब तक जो मैं चाहता हूँ, वो मुझे ना मिल जाए, तब तक मुझे ना विराम है, विराम का अर्थ है कि तब तक मुझे आराम नहीं करना, जब तक मुझे मेरी मंजिल, मेरा विराम नहीं मिल जाता, तब तक मुझे रुकना नहीं है, मनुष्य बड़ी बड़ी चुन्वतियों का सामना करने की शक्ती रखता है, उसे अकेले ही अपने मंजिल तक जाना होता है, उसे रुकना नहीं चाहिए, दूसरे पर निर्भर नहीं होना चाहिए, जब तक मंजिल ना मिल जाये तब तक अराम नहीं करना चाहिए, जीवन पर जीवन भर उसे आगे अपने कर्टव वै पर चलते ही रहना चाहिए, क्योंकि जीवन का नाम ही चलना है, रुकना तो मृतियू के समान है, मनुष्य को गती शील होकर अपने उदेश्य को पाना चाहिए यहां कवी ने आजीवन करतव्य रत होने के लिए निरंतर आगे बढ़ने की प्रेड़ना दी है यह समझ में आ गया होगा अब हम दूसरा अनुछेद लेते हैं कुछ कह लिया कुछ सुन लिया कुछ बोज अपना बट गया अच्छा हुआ तुम म परीके कहुं राही हमारा नाम है चलना हमारा काम है कवी कहता है कुछ कह लिया कुछ सुन लिया मनुशे एक सामाजिक प्राणी है उसके मन में तरह तरह के विचार आते रहते हैं, तो वह अपने विचारों को व्यक्त करना चाहता है, और दूसरे के विचारों को जानना चाहता है, अर्थात सदेव उसके मन में इच्छा होती है बातचीत करने की, अकेला वह रह नहीं पाता, तो कहता है, जीवन में कुछ कह लिया, कुछ सिन लिया, अपने विचार बताएं और दूसरों के विचार सुनें, तो इससे क्या होता है, कुछ बोज अपना बट गया, तो इससे क्या होता है, मन पे जो बोज होता है, तनाम होता है, जो चिंता होती है, उससे मुक्ती मिल जात ऐसा कहा भी जाता है कि दुख बाटने से कम होता है और खुशी बाटने से बढ़ती है तो जीवन के पत में हमें अनेक लोग मिलेंगे तो हमें कुछ कहते हुए उनकी सुनते हुए अपने मन का बोज कम करते हुए निरंतर आगे बढ़ना चाहिए तो फिर वो कहता है अच्छ हुआ तुम मिल गई कुछ रस्ता ही कट गया तो इस जीवन के रास्ते में उसे एक साथी मिला वह साथी कौन थी पत्नी थी प्रेमी का थी हम कुछ नहीं जानते बस हम यहां लेंगे कि उसे कोई एक साथी मिला जिससे के मिलने से क्या हुआ उसे प्रसनता हुई क्योंकि एक रखती थे आपस में बातचीत करते हुए दुख सुख बाड़ते हुए अच्छे से कट गया वह आगे चलता ही रहा तो वह कह रहा है क्या राह में परीचे कहूं राही हमारा नाम है तो कभी कहता है मैं अब आपको अपना क्या परीचे दूं मैं तो इस जीवन रूपी यात् का यात्री हूँ इसलिए राही मेरा नाम है तो चलना हमारा काम है तो यहां पर कभी कहता है कि जीवन रूपी यात्रा में अनेक यात्री मिलती है राही मिलते हैं यानि इनेक यात्री मिलते हैं, उन से सुख दुख बाट कर मन का बोश थोड़ा हलका हो जाता है, तो जीवन में जो उसे यह सहचारे मिला, साथी मिला, उसके कारण रास्ता जो है सरलता से वेतीत हो गया, वे आगे बढ़ पाया, और फिर वो कहता है, लेकिन साथी मिले, हम सब का क्या पर ही है, लेकिन हमें जीवन पद पर अकेले ही बढ़ना होता है, तो निरंतर हमें आगे बढ़ते रहना चाहिए, अब हम इसके तीसरे पद्दे पर आएंगे, यहां पर कभी कहता है, कि, जीवन अपून लिये, पाता कभी, खोता कभी, आशा निराशा से घिरा, हसता कभी, रोता कभी, गती मती ना हो अवरुद, इसका ध्यान आठो याम है, चलना हमारा काम है, जीवन अपून, अपून का मतलब है अधूरा, आधा, हो कहता है, मुझे अपना जीवन अपून ही लगता है, तो कभी को लगता है, लेकिन सभी को ऐसा लगता है, ऐसा क्यों लगता है कि हमें अपना जीवन अपूर लगे, उसका यह कारण है कि मनुष्य के मन में अनेक इच्छाएं होती है, उन इच्छाओं की पूर्ती होने पर वे प्रसंद हो जाता है, वे इच्छाएं पूरी नहीं होती, तो वो निराश हो जाता है, तो वो अपने जिसके कारण हमें लगता है कि हमारा जीवन अपून है फिर वो कहता है पाता कभी खोता कभी आशा निराशा से घिरा पाता का मतलब है कि उसे कुछ मिल गया और खोता मतलब कुछ खो गया जो वो कुछ पाना चाहता है वो मिल गया और कुछ खो गया इसका भाव यह है कि पूरी हो जाती हैं, जो हम चाहते हैं, वो हमें मिल जाता है, तो हम प्रसन हो जाते हैं, कई बार कुछ चीजें हमें मिल भी जाती हैं, लेकिन कुछ समय बाद वो खो जाती हैं, तो फिर हम निराश हो जाते हैं, तो ये जीवन उतार चड़ाव से घिरा हुआ है, इसी कारण ज शे सदे आशा और निराशा से घिरा रहता है कुछ पानी की आशा कि कुछ मिल जाएगा और कभी कभी उसे लगता है कि जो मुझे चाहिए वो नहीं मिलेगा तो निराश हो जाता है इस तरह आशा और निराशा के समुद्र में गोते लगाता रहता है हस्ता कभी रोता कभी, गती मतीना हो अवरुद हस्ता है कभी और कभी रोता है तो मिलने पर उसे खुशी होती है, वे प्रसन होता है, हस्ता है और कभी-कभी दुखी भी हो जाता है तो इस प्रकार हम देखते हैं जीवन अपून है क्योंकि उसके अंदर क्या है सुख ही सुख नहीं है आशा निराशा हसना रोना यह सब कुछ है इसके साथ ही हमारा जीवन आगे बढ़ता रहता है तो क्या कहते हैं आशा निराशा हसने रोने सफलता सफलता पर भी हमारी गती और मती अवरुध रुकनी नहीं चाहिए निरंतर आगे बढ़ती रहनी चाहिए गती का मतलब है चाल यानि कि हमें रुकना नहीं है मती ये एक important महत्पून शब्द है ध्यान रखेंगे मती का अर्थ है बुद्धी अवरुध अवरुध का मतलब है कि बुद्धी हमारी विरोधी ना हो जाए रुक ना जाए यानि कि जब हमें सफलता मिले तो हम रुक कर रुक ना जाए बैठना जाए और मती का अर्थ है कि हमारी बुद्धी सुख में हम ज्यादा अहंकारी ना हो जाए और दुख में ज्यादा अवसाद में निराशा में ना घिर जाए सदेव हमें क्या रहना है अवरुद्ध निरंतर बढ़ते रहना है इसका ध्यान आठो याम याम का मतलब होता है 24 घंटे हमारे हिंदी के अनुसार जो है आठ प्रहर माने गए है जैसे दो प्रहर होता है ठीके तो आठो याम मतलब 24 घंटे हमें याद रखना है कि हमें निरंतर चलते रहना है चलना ही हमारा काम है चाहे हमारा जीवन अपूर है कुछ मिल रहा है नहीं मिल रहा है लेकिन हमें रुकना नहीं है अत्यधिक प्रसन नहीं होना अत्यधिक दुखी नहीं होना क्योंकि जो जीवन में दिन है वे एक से नहीं रहते जीवन में क्रम से सुख दुख आते रहते हैं जिस प्रकार से दिन और रात होते हैं मौसम बदलते हैं ऐसे ही हमारे जीवन में सुख दुख आते रहते हैं, सफलता सफलता मिलती रहती है। लेकिन हमारी गती नहीं रुकनी चाहिए, हमें आठों याम, 24 घंटे इस बात का ध्यान रखना है कि रुकना नहीं है। चलना ही जीवन है, रुकना मृत्यू है, इसलिए हमने अपने मार्क पर, अपने लक्षे पर निरंतर आगे बढ़ते रहना चाहिए। तो इसका विशेश बात यहां पर यह है, कि हर सफलता असफलता में हमारी बुद्धी स्थिर रहनी चाहिए, हमें ना अभिमानी होना है, ना दुखी होना है, निरंतर आगे बढ़ते रहना है। अब अगले अनुछेद में, अगले पद्धे में देखेंगे, इस विशद विश्व प्रहार में, किसको नहीं बहना पड़ा, सुख दुख हमारी ही तरे, किसको नहीं सहना पड़ा, फिर वेर्थ क्यों कहता फिरूं, मुझ पर विधाता वाम है, चलना हमारा काम है। तो वो क्या कहते हैं, इस विशद, विशद मतलब विश्दृत, फैले हुए, विश्व प्रहार में, विश्व के प्रवहा में, किसको नहीं बहना पड़ा, मतलब दुनिया के अनुसार सब को चलना ही पड़ता है, हमारा मन करने का कुछ और होता है, लेकिन हमें सांसारिक का पालन करना ही पड़ता है क्या करें यह जीवन है यह संसार है तो इस संसार के अनुसार हमें अपने कारण करने ही पड़ते हैं उसके कारण भी हमें क्या करना पड़ता है सुखों और दुखों का सामना करना पड़ता है इस विशद विशद मतलब विस्तृत विश्व प्रह संसार के प्रहार में बहाव में हमें बहना ही पड़ता है सुख दुख हमारी ही तरह किसको नहीं सेहना पड़ा तो इसका भाव यह है कि हमारी तरह ही सब को इस संसार में सुख दुख सेहना पड़ता है हम अकेले नहीं हैं, जिनको परिस्थितियों के अनुसार आगे बढ़ना पड़ता है, अपने मन के विप्रीत कार्य करना पड़ता है, यह किसको नहीं सहना पड़ा, यह सब कुछ सभी को सहना पड़ता है, कभी मन चाहा होता है, कभी नहीं होता, तो यह ऐसा दुख सबको ही स पड़ता है फिर भी हमें क्या कहना चाहिए फिर व्यर्थ व्यर्थ का मतलब हो गया बेकार में क्यों बेकार में कहता फिरूं क्यों ऐसे बोलता रहूं मुझ पर विधातावाम है मुझ पर इश्वर विरुद है इश्वर क्या है मेरे विरुद है ये मुझे नहीं कहना चाहि अर्थात मुझे यह नहीं कहना चाहिए कि इश्वर मेरा साथ नहीं दे रहा भगवान मेरे साथ नहीं है ठीक है तो भी हमें क्या करना चाहिए कभी भी निराश नहीं होना चाहिए इश्वर पर से अपना विश्वास नहीं हटाना चाहिए निरंतर अपने कर्तव वैपत पर बढ़ते रहना चाहिए क्योंकि सुख दुख जीवन के अनिवारें अंग हैं और जीवन संसार के अनुसार सभी को चलना पड़ता है तो अपने आपको कभी भी आभागा ना कहो और अपने आपको स्थिर रखते वे आगे बढ़ो तो यहां पर एक प्रकार से कभी सांत्वना दे रहा है तसली दे रहा है कि ऐसा केवल हमारे साथ ही नहीं हो रहा ऐसा सभी के साथ होता है सभी के जीवन में सुख दुकाते हैं सभी को दुनियादारी निभानी पड़ती है और चलना पड़ता है तो हमें भी कभी भी यह नहीं कहना चाहिए कि भगवान हमारे साथ नही हैं हमें आगे बढ़ते रहना चाहिए क्यों क्योंकि चलना हमारा काम है रुकना तो मृत्यू है मैं पूनता की खोज में दरदर भटकता ही रहा प्रतेग पग पर कुछ न कुछ रोड़ा अटकता ही रहा निराशा क्यों मुझे जीवन इसी का नाम है चलना हमारा काम है मैं यानि की कवी यानि की हम लोग पूनता का मतलब हो गया यहाँ पर पूनता का मतलब हो गया कि हम सब अपने आपको क्या चाहते हैं पून हो जाएं किसी चीज की हमें कमी ना हो सब कुछ हमें मिल जाए ठीक है दर दर भटकता ही रहा क्या हुआ इसके लिए मैं दूसरों के सामने हाथ फैलाता रहा उनसे आश्रे मांगता रहा लेकिन क्या है प्रतिग पग पर प्रतिग पग पर पग मतलब प्रतिग कदम पर कुछ ना कुछ रोड़ा रोड़ा का मतलब है बाधा रुकावट अटकता अटकती ही रही निराशा क्यों मुझे तो ऐसे समय में मुझे निराश नहीं होना है चाहे कुछ भी हो जाए हमें ऐसे समय में भी निराश नहीं होना है क्योंकि मनुष्य कभी पूर नहीं हो सकता प्रतेक व्यक्ति में गुण अवगुण दोनों होते हैं कुछ ना कुछ दोश जरूर होते हैं ठीक है, समपूर बनना चाहते हैं पर बन नहीं पाते और इसी कारण क्या होते हैं? दर-दर भटकते हैं हम अपनी मार्ग से भटक जाते हैं लेकिन हमें भटकना नहीं हैं अपना कदम आगे बढ़ाते हैं रास्ते में अनेक माधाएं आ जाती हैं तो भी हमें उन बाधाओं का सामना करना हैं उन पर विजय पानी है क्योंकि निराश होकर यदि हम प्रेतन करना बंद कर देंगे या सफल होने पर हम काम करना छोड़ दे तो क्या होगा जीवन में निराशा ही मिलेगी और जीवन में सुख दुख आशा निराशा सफलता आसफलता बाधा निरबाधा की चिंता किये बिना हमें निरंतर कर्म पत पर आगे बढ़ते रहना चाहिए यही हमारा कर्तव्य है कवी ने इसमें कहा है कि जीवन में चाहे कितने सुख दुखाएं हमें आत्म निर्भर होकर साहस के साहत हिम्मत के साथ आगे बढ़ते रहना है पहले ही मैंने कहा था यह कवीता आशावादी कवीता है तो इसमें यही भाव है कि हमें निरंतर अपने जीवन पत पर आगे बढ़ते रहना चाहिए फिर क्या कवी कहते हैं साथ में चलते रहे कुछ बीच ही से फिर गए गतीना जीवन की रुकी जो गिर गए सो गिर गए रहे हर दम उसी की सफलता अभिराम है चलना हमारा काम है साथ में चलते रहे कुछ बीच में ही बीच ही से फिर गए तो इसका क्या मतलब है वो कहते हैं कि कुछ साथ में थे और कुछ बीच में ही हमें छोड़ कर चले गए तो हमें क्या है फिर भी गती ना रुकी जीवन की गती रफ्तार नहीं रुकी जीवन की फिर भी जो नहीं रुके उनको क्या मिली सुन्दर सफलता मिली तो यहां पर कभी कहना चारा है मार्ग में हमें कुछ साथी मिलते हैं ठीक है जो हमें हमारे साथ सदा रहते हैं साथ में चलते रहे जो हमारे साथ चलते रहे कुछ बीच ही से फिर गए और कुछ ऐसे साथी थे जो बीच में से ही रुक गए जिनोंने निराश होकर अपना मार्ग पर चलना छोड़ दिया वो बीच रास्ते में से ही लोट गए जो निराश होकर लोट गए उनको कभी भी सफलता नहीं मिलती तो हमें निराश नहीं होना हमें निरंतर आगे बढ़ते रहना है क्यों कि जीवन का नाम ही चलना है बीच में ही रुक गए गती न जीवन की रुकी तो यहाँ पर है कि कुछ हमारे साथ थे लेकिन कुछ बीच से ही फिर गए कुछ बीच से ही फिर गए इसका भाव यह है कि कुछ लोग हमारे साथ थे उनका साथ बीच में से ही छूट गया हमारे जीवन पत पर अनीक लोग очь हमारे साथ होते हैं कुछ तो अन्त तक हमारे साथ रहते हैं, लेकिन कुछ लोगों का साथ छूड़ जाता है, एक तो यह बात हो गई, दूसरा यह होता है, हम खुद भी देखते हैं, हमारे जीवन में, हमारे परिवार में अनेक लोग होते हैं, जिनकी अस हमें मृत्य हो जाती है, यह समय से भी मृत्य होती है, तो भी उन दुखों से हमें दुखी नहीं होना, रुकना नहीं है, क्योंकि जो चला गया, सो चला गया, तो भी क्या उसके जाने से, दुनिया रुकती है, दुनिया कभी नहीं रुकती, संसार कभी नहीं रुकता, संसार सदेव चलता रहता है, तो गती न जीवन की रुकी, तो यह जीवन की गती कभी नहीं रुकी, जो गिर गए, सो गिर गए, रहे हर धम, ठीक है, जो गिर गए, सो गिर गए, जो गिर गए, जो चले गए, जिनका साथ छूट गया, तो उनका हमें याद करके, उनको याद करके हमें दुखी नहीं होना, तो वो कहते हैं, कि जीवन में साथी आते जाते रहते हैं, ठीक है, जो इस पर विचार करता है उसको उसके उद्यश्य की प्राप्ती नहीं होती जो रुकावटों, संकटों, दुखों में भी खड़ा रहता है स्थिर रहता है, आगे बढ़ते है उसे ही जीवन की सुन्दर सफलता अभिराम है सफलता मिलती है मतलब सुन्दर सफलता मिलती है किसे जो चलना हमारा काम है जो निरंतर आगे बढ़ता रहता है तो यहाँ पर कवी ने सपष्ट किया है कि जीवन में चाहे कितने सुख दुख आएं हमें रुकना नहीं है हमें निरंतर आगे बढ़ना है जो व्यक्ति निरंतर आगे बढ़ता रहता है उसे ही जीवन में सफलता मिलती है इस प्रकार हम कह सकते हैं कि कवी का उदेश्य है कि मानव को विग्न बाधाओं पर विजय प्राप्त करते हुए निरंतर आगे बढ़ते रहना चाहिए गती ही जीवन है जीवन में सफलता असफलता सुख दुख आते रहते हैं जीवन यात्रा में हारजीत होती रहती है परिस्थितियां सदेव एकसी नहीं रहती हमें किसी भी परिस्थिती में अपनी मती को बुद्धी को स्थिर रहना चाहिए संभाव रखना चाहिए और गती शील रहना चाहिए तभी हम अपने उदेश्य को प्राप्त कर सकते हैं तो इस प्रकार यह एक आशावादी कवीता है हर परिस्थिती का मुकाबला करते हुए हमें आगे बढ़ते रहना चाहिए आशा है आपको कवीता अच्छे से समझा आ गई होगी नहीं आई होगी तो कक्षा में पोच सकते हैं और अपनी अभ्यास पुस्दिका में दिये गए प्रश्णों को करने का प्रयास करेंगे धन्यवाद